हरी कृष्णा आज में आपके लिए मिर्ची का अचार, आमली का अचार, दो तरहां की चटनी और साथी सिर्के वाले प्यास की रेसिपी लेकर आई हूँ जो आपके खाने का स्वाथ 10 गुना बढ़ा देती है तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं यहाँ पर मैंने 500 ग्राम हरी मिर्च ली है यह बहुत जादा तीकी नहीं है थोड़ी तीकी होती है और इसको हम पहले अच्छे से पानी से धो लेंगे उसके बाद किचन टावल पर इस तरीके से साफ कर लेंगे और फिर इसे पं टुकड़ों में काट लेंगे जिससे इसे खाने में भी असानी रहती है आप एक फ्राइपेन में आधा कप सर्सो का तेल ले लेंगे और इसे धुआ उटने तक गरम कर लीजे उसके बाद थोड़ा ठंडा होने दीजे आप इसके लिए स्पेशल मसाला तयार करेंगे तो मै मसाला अच्छे से भुन गया है आप इसमें लास में हम थोड़ी सी हिंग डाल देंगे और इसे एक बार चला लेंगे और गैस का फ्लेम आफ कर देंगे और इस मसाले को हम यहाँ पर दरदरा सा पीस लेंगे यह देखे यह मसाला तयार हो गया है और यह मसाला हम यहाँ पर म यह बहुत जादा तीक ही नहीं होती है और जब यह सरसों का तेल भी यहां पर ठंडा हो गया है तो इसे भी हमचार के उपर डाल देंगे अब मैंने यहां पर दो बड़े नेंबो कर रस निकाल कर इसमें डाल देंगे और आप चाहें तो यहां पर वन फोर्थ कप सिर्का भी सिर्के से बच्चों का गला जल्दी से खराब हो जाता है इसलिए मैं उसे डालना कभी भी प्रिफर नहीं करती हूं और यह देखें यह हमारा इंस्टेंट मिर्ची का चार बन करके तयार है यहां पर आप इसे साफ और सुखे जार में इस तरीके से डाल दीजिए यह देख से धोकर और यहां किचन टावल पर निकाल लिया है इसे भी हम अच्छे से पॉंच लेंगे यानि इसकी जो नमी होगी वो हट जाएगी और अब इसे छोटे टुकडों में हम इस तरीके से काट लेंगे हर चीज को छोटे टुकडों में काटने से इसे खाने में भी असानी कर लेती है कि देखें हमने यहाँ पर सबàiत काट याई थोड़ी से अद्रक को बीमने जूलेंस में कहाटा है और हरी मिर्च को भी काट लिए आप ग्लाए रगते हैं मैंने यहाँ पर आाइरं की कडाई रख किया आप को इसे ले सकते हैं इसमें हमने दो बड़े चममत सरस का तेल गरम कर लिया है अच्छे से और इसमें यह आमला हरी मिर्च और अद्रक डाल देंगे और इसे एक बार इस तरीके से टॉस कर लेंगे और इसे ढख देंगे ढख कर हम इसे तक तक पका लिजे जब तक की जो आमले हैं अच्छे से सॉफ्ट ना पड़ जाएं और मुश् dal देगी मिर्च पाउडर ढुडर ढाल देगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो मसाला हमने पहले हरी मिर्च के लिए तयार किया था वही मसाला मैंने इसके लिए भी तयार किया है और इसमें हम यह डाल देंगे आप चाहें तो एक बारी में जादा बना लिजी या फिर आधा-धा डाल दीजे और ये देखिए ये तयार हो गया है अगर मैं इस तरीके से काट कर देखती हूं तो आमला इजीली कट रहा है अब इसे 2-3 मिनट खुला ही पका लीजे चला लीजे और बस ये आमले का चार तयार है अब इसे पहले पूरी तरह से ठंडा होने दीजे और जब ये ठंडा हो गया है तो ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है अब हम इसे साफ और सुखे जार में डाल देंगे मैं इसमें बहुत जादा नहीं डालती हूं तो मैं इसे फ्रिज में रखती हूं हमेशा फ्रिज में ये दो महने तक भी खराबनी होगा और अगर आप इसे रूम टेंप्रेचर पर रखना चाहते हैं तो तक्रीबन एक कप उयल को गरम करके ठंडा कर लीजिए फिर इसके उपर डाल दीजिएगा तो ये चार बाहर भी रूम टेंप्रेचर पर खराब नहीं होता है और ये देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी सिर दो चमच ओयल में तयार होने वाला आमले का चार बन करके तयार है और इसे फ्रिज में रखकर आप इसे दो महने तक स्टोर कर सकते हैं ये बिल्कुल भी खराब नहीं होता अब हम जल्दी से बना लेते हैं यहां पर सिर्के वाले प्यास तो मैंने यहां पर आधा किलो सिर् करें जींड कहलें के यहां औरर विकलो कई दोदें पर देंगी और तकरीब करीबंड़ के करीब करीब मैंने इस पानी डशे है आधी जो इसकी कोती शचुकी होती है इसमें सिर्का बहात सी डलता है लेकिन संसरी बहाएं यह साम मैं बाख जाता दाला बैसंदेंगिश है सिर्के से बच्चों का गला खराब होता है तो इसलिए मैं बहुत ही कम यानि नाम मातर का सिर्का डालती हूँ कि बस सिर्के से हलके से खटे हो जाए लेकिन ये जो ब्याज है बहुत ही जादा टेस्टी है और आप इसे फ्रिज में रखके 15 दिन तक स्टोर कर सकते हैं ये बिल सिर्का डाला है तो आप उसे डिसकार्ड करके फ्रेश पानी डाल करके फ्रेश नए तरीके से प्यास बनाएं अब हम बनाएंगे चटनी तो मैंने हैं पर एक कप हरा धनिया और आधा कप पुदीना को अच्छे से धोकर इसमें डाल दिया है साथी तीन हरीमिश डाली है एक आधी चोटी चमच भुना हुआ जीरे का पाउडर और आधी चोटी चमच चाट मसाला डालेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे यह देखिए हमने इसे ग्राइंड कर लिया है लेकिन मैं इसमें यहाँ पर नमकीन डालना भूल गई थी पहले तो आप पहले ही डाल इसे फिर से ग्राइंड कर लेंगे यह देखिए नमकीन डालने से जो चटनी का कलर तो ब्राइट होता ही है साथी टेस्ट भी बहुत इनाइंज हो जाता है अब मैंने यहाँ पर एक कब दही को अच्छे से फेंट लेंगे स्मूथ कर लेंगे इसमें तीन से चार बड़े च अचार, मिर्ची का अचार, सिर्के वाले प्याज और दोनों तरह की चटनी बनकर के तयार है और यह आपके खाने का स्वाद 100% बढ़ा देंगी तो आई होब कि आची रेसिपी आपको पसंद आई होगी इसी तरह की और नही नही रेसिपी देखने के लिए वीडियो को ला आप मिलती हूँ एक और नही रेसिपी के साथ तब तक लिए बाई एंड टेक कियर